हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट तो जो है आपको बहुत कुछ न्यूज़ देता है। टीवी स्टार बॉलीवुड के सितारों से ज़्यादा पॉपुलर है, क्योंकि इन्हें घर घर में प्यार जो मिलता है। ये थोड़ा सा कुछ कहते हैं तो घर घर में इनकी बातें होती है। जब से जो है लोगों के घर घर में मोबाइल हाथों में आया है, यकीन मानिए जो है फैंस कुछ ज़्यादा ही बातें करने लगे हैं इनकी पर्सनल लाइफ को लेकर। ऐसे में मैं बात करूंगी rajan shai के पॉपुलर शो yeh rishta kya kehlata hai के बारे में। देखिए, फोर जनरेशन आप देख रहे हैं, हर जनरेशन को फैंस ने बहुत प्यार दिया है, या हम ये भी कह सकते हैं हर जनरेशन को फैंस ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है। ऐसे में जो है हर जोड़ी हिट रही है, हर जोड़ी को कई अवार्ड मिले हैं। इस शो ने ना जाने कितने अवार्ड लिए हैं और पंद्रह साल का सफ़र आसान नहीं होता है। आज की डेट में शो एक या दो साल चल जाते हैं, वो भी बहुत बड़ी बात मानी जाती है, उन्हें कहते हैं पॉपुलर शो है। और ये शो तो पंद्रह साल का सफ़र कर चुका है और आगे भी ना जाने कितने साल करेगा, ना जाने हम कितनी पीढ़ियाँ देखेंगे। हमें तो लग रहा है कि हमारे बच्चों की जो बच्चे होंगे ना, वो भी इस पीढ़ी को देखने वाले हैं। ऐसे में कोई कहता है कि इसमें जो है हमारी परदादी ने देखा, दादी ने देखा, तो यकीनत है कि हमें भी लगता है कि आने वाले जनरेशन में हम भी जो है इसे जो है लगातार देखते हुए देखने वाले हैं। लेकिन उसी के बीच में मैं बात करूंगी इन दिनों जो अरमान का रोल कर रहे हैं shehzada dhami, वो जो है एक टिकटॉक पर जो है वीडियो बनाते थे और गुल खान ने उन्हें अपने शो yeh jaadu hai jinn ka में अप्रोच किया था लॉकडाउन के टाइम। ऐसे में जो है उनका लुक काफ़ी अच्छा है। उसके बाद वो दंगल पर भी नज़र आए या फिर कलर पर भी नज़र आए, फिर अचानक से ये रिश्ता में नज़र आए। तो ऐसे में फैंस को उनका आना थोड़ा सा हलबला सा लगा था, क्योंकि लगा था कि rajan shai किसी पॉपुलर स्टार को लेंगे, लेकिन उन्होंने वो चीज़ करके दिखाई। और फिर उन्होंने एक बार इंटरव्यू में बोला था कि हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें अपना टैलेंट अच्छी तरह दिखाना है, या फिर ये कहें जो हमें काम दिया है हमें वो उसमें टैलेंट में उतरना है, क्योंकि ये रिश्ता के ऑलरेडी इतने ज़्यादा फैंस हैं चाहने वाले, वो तो देखेंगे ही देखेंगे। हमें जो है इस शो को पॉपुलर नहीं ले जाना है, ये तो पहले से ही पॉपुलर है। तो ये तो बात उनकी सही थी कि जो उनके चाहने वाले हैं वो तो देखेंगे ही देखेंगे, बस ये है कि हम उन्हें पसंद आने चाहिए, क्योंकि इसकी पॉप किसी शो की पॉपुलरिटी कराई जाती है, सर्चिंग कराई जाती है, लेकिन इसकी तो ऑलरेडी घर घर में सर्चिंग है। तो ऐसे में उन्होंने जो है अभी कुछ दिन पहले अपनी सोशल मीडिया पे एक जो है मैसेज किया, जहाँ पे उन्होंने बताया yeh rishta kya kehlata hai कि जो नींव रखी थी।
यानी कि आपके शहजादा धामी ने उफ यानी कि अरमान ने कहा कि ये रिश्ता की नींव hina khan और करण ने रखी थी, जिन्हें आपने अक्षरा का रोल सबसे पहले करते हुए देखा था। तो कहा कि उनका जो ये नींव तो उन्होंने रखी थी और जो है फल आज सभी जो है लीप की जनरेशन तोड़ रही है। फिर चाहे वो आपके शिवांगी जोशी, मोहसिन खान हो या फिर आपके हर्षद चोपड़ा और प्रणाली राठौर हो या फिर आपके आज की डेट में शहजादा धामी और जो है आपकी समृद्धि शुक्ला हो। तो उनका कहना था कि शो को जमाया जो है, घर घर में जो पहुंचाया है, लोगों को जो किरदार पसंद आए थे, लोगों को जो स्टोरी पसंद आई थी, लोगों को जो एक्टिंग पसंद आई थी, वो hina khan और करण की थी। सारी मेहनत इस शो की उन्होंने ही की है। बाकी जने तो सिर्फ फल तोड़ रहे हैं, चाहे उन्होंने अपना नाम लेकर कहा हो या उनसे पहले कोई जनरेशन आई हो उनको लेकर कहा हो। ये बात उनकी मुझे कोई गलत नहीं लगी है, काफ़ी हद तक मुझे सही लगी है। शो को बनाने के लिए जैसे कुमकुम भाग्य है, अभिज्ञा का बना हुआ है, तो ऐसे में जो है बाकी जनरेशन तो बस जो कर रही हैं कर रही हैं, लेकिन जो पहचान अभिज्ञा ने बनाई थी वो अब तक किसी ने नहीं बनाई। तो ऐसे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।